कोरोना के प्रकोप को देखते हुए कुछ राज्यों की सरकारों ने अपने यहाँ एक बार फिर लॉकडाउन लागू कर दिया है। बिहार में राजधानी पटना समेत 10 जिलों में लॉकडाउन लागू किया गया है। उत्तर प्रदेश में आज रात से सोमवार सुबह पांच बजे तक लॉकडाउन रहेगा। पश्चिम बंगाल में कंटेनमेंट जोन और बफर जोन में सख्त लॉकडाउन रहेगा। राज्य सरकारें कोरोना से निपटने के लिए कई कदम उठा रही हैं।
बिहार में बढ़ते कोविड संक्रमण के कारण राजधानी पटना सहित राज्य के 10 जिलों में आज से लॉकडाउन लागू है। चार जिलों बक्सर, नवादा, सुपौल और किशनगंज में तीन दिन तक पूर्ण लॉकडाउन रहेगा। खगड़िया में पांच दिन के लिए इस महीने की चौदह तारीख तक पूर्णबंदी के आदेश जारी कर दिए हैं। पटना, मुंगेर, मधेपुरा, कैमूर और पूर्णिया जिलों में इस महीने की सोलह तारीख तक पूरी तरह लॉकडाउन रहेगा। उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य में बढ़ते कोरोना संक्रमण को देखते हुए आज रात से 55 घंटे की पूर्ण बंदी लागू करने का फैसला किया है। ये प्रतिबंध सोमवार सुबह पाँच बजे तक लागू रहेगा। हालांकि सभी आवश्यक और आपातकालीन सेवाएं पहले की तरह चलती रहेंगी। इस अवधि के दौरान व्यापक सैनिटाइजेशन अभियान चलाया जाएगा। स्वास्थ्यकर्मी भी कोविड 19 के संदिग्ध मरीजों का तुरंत पता लगाने के लिए जांच का कार्य जारी रखेंगे। तमिलनाडु में कोविड 19 की स्थिति के आकलन के लिए गए केंद्रीय दल ने आज चेन्नई में मुख्यमंत्री ई पलनीसामी से मुलाकात की। इस दौरान राज्य में महामारी पर काबू पाने के लिए अपनाई गई कार्यनीति के बारे में टीम को बताया। टीम के सदस्यों ने कल चेन्नई में कोविड 19 अस्पताल, राजीव गांधी जनरल अस्पताल का दौरा किया था। महाराष्ट्र के औरंगाबाद में जनता कर्फ्यू लगा हुआ है। नौ दिनों तक चलने वाले इस कर्फ्यू से कोरोना के प्रसार को कम करने में मदद मिलेगी। वहीं महाराष्ट्र में अमरावती में आज से कोविड 19 के गंभीर रोगियों के उपचार के लिए प्लाज्मा थेरेपी प्रणाली आरंभ की गई है। दिल्ली सरकार ने अपने सभी औषधालयों और पॉलीक्लिनिक्स में तत्काल एंटीजन जांच सेवा उपलब्ध कराने का निर्णय लिया है। ये जांच सभी कार्य दिवसों पर सुबह नौ बजे से दोपहर बारह बजे तक कराई जाएगी। इन्फ्लुएंजा जैसी बीमारी के लक्षण वाले लोगों की एंटीजन जांच की अनुमति दी गई है। Bureau report, Rajya Sabha TV.